स्टूडेंट्स, ये है आपका अर्धवार्षिक पेपर 2022-23 का हिंदी अनिवार्य का। तो यहाँ पर देखिए आपका जो है ये स्वतंत्रता का मर्म वाला जो एक पैसेज दिया गया था, इसके आंसर्स आपको देने हैं। बहुत आसानी से दे सकते थे। समता का मूल तत्व क्या माना जाता है? तो समता का मूल तत्व अगर आप पढ़ते हो तो देखोगे यहाँ पर स्वतंत्रता का मर्म समता है और विषमता से स्वतंत्रता भंग होती है। तो इसका मूल तत्व जो है आप क्या कह सकते हैं कि इसका मूल तत्व जो है वो है समता का मूल तत्व जो है बाहरी विषमता होते हुए भी भावनात्मक स्तर पर सभी मनुष्यों को समान समझना है, ठीक है। या फिर आप बोल सकते हैं कि आंतरिक भागों की क्षमता रखना ही समता का मूल तत्व माना जाता है, ठीक है। आंतरिक भावों की क्षमता, आंतरिक भागों की क्षमता रखना ही जो है समता का मूल तत्व माना जाता है। या फिर बोल सकते हैं समता का मूल तत्व बाहरी विषमता होते हुए भी भावनात्मक स्तर पर सभी मनुष्यों को समान समझना है। आंतरिक आंतरिक भाव की समता किसका आधार है? तो आंतरिक भाव की समता जो है स्वतंत्रता का आधार है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, सभ्यता और संस्कृति किससे शोभित होते हैं? तो सभ्यता और संस्कृति जो है ये समता के मार्ग में ही सुशोभित होते हैं। उल्लास शब्द में मूल शब्द उपसर्ग बताना है आपको। तो उल्लास शब्द में जो है आपका जो है उत तो आपका जो है उपसर्ग है और इसमें जो है लस जो है वो आपका मूल शब्द है, उत प्लस लस उल्लास, ठीक है। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है उसकी बात करते हैं। गद्यांश का उपयुक्त शीर्षक जो है वो क्या हो जाएगा? तो क्षमता का महत्व हो जाएगा। क्या हो जाएगा? क्षमता का महत्व, समता का महत्व, ठीक है, समता, समता का महत्व, ये हो गया आपका आंसर। इसके बाद आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हार कर क्यों शीश अपना मैं झुका दूं, इस तरह से ये पैराग्राफ दिया गया है, इस पैराग्राफ को पढ़ना है, उसके बाद में इसके प्रश्नों के उत्तर देने हैं। यहाँ पे आगे जो प्रश्न है आपका, देखिए इसका पहला प्रश्न जो है क्या पूछा गया है इससे, कवि हार के सामने सिर क्यों नहीं झुकाना चाहता? तो आंसर क्या हो जाएगा, बहुत ही सिंपल सा है, कवि हार के सामने क्यों नहीं सिर झुकाना चाहता, तो आंसर लिख देंगे हम, कवि जो है वो इसलिए सिर नहीं झुकाना चाहता कि क्योंकि क्योंकि एक्चुअली जो है उसका आत्मविश्वास जो है वो बहुत ज़्यादा है। कवि जो है हार के सामने इसलिए सिर नहीं, सिर नहीं झुकाना चाहता क्योंकि उसे जो है अपनी सफलता पर जो है पूर्ण विश्वास है। आप गद्यांश में भी पद्यांश में भी देख सकते हैं, उसको जो है अटल सफलता पर अपना पूर्ण विश्वास है, अटल विश्वास है, इसलिए वो सिर शीश अपना नहीं झुकाना चाहता। इसके बाद जो नेक्स्ट क्वेश्चन है, सत्य के आह्वान से कवि का क्या आशय है? तो सत्य के आह्वान से कवि का आशय है कि सत्य से जो मिलने वाली प्रेरणा है उसका आशय है। सत, सत्य के आह्वान से कवि का यह आशय है कि सत्य से जो प्रेरणा मिलती है कवि उसी को यहाँ पे समझाना चाहता है। उसके बाद में कवि ने अपने वक्ष को कैसा बताया है, तो यहाँ पे बोला देखो, वक्ष मेरा छड़ी ऐसा नहीं, मतलब मेरा वक्ष जो है यानी छाती जो है मेरा बहुत ही क्या कहते हैं संवेदनशील नहीं है, ठीक है, मैं सामना करने के लिए जिंदा हूं और मैं हमेशा जो है अपना वक्ष जो है ब्रज वज्र के समान जो है मानता हूं, ठीक है। इस तरह से आप इसको लिख दोगे। तो यहाँ पे जो है पहला दूसरा, पहला हो गया, दूसरा हो गया, तीसरा हो गया। पद्यांश का उपयुक्त शीर्षक जो है क्या बोलोगे, तो यहाँ पे हमारा जो पद्यांश का उपयुक्त शीर्षक जो हम लिख सकते हैं वो लिखेंगे आप आत्मविश्वास। क्या लिखेंगे? आत्मविश्वास, ठीक है, ये आपका सही शीर्षक हो जाएगा। मृत्यु के दो पर्यायवाची बताने हैं। भाई मृत्यु के तो इतने सारे पर्यायवाची हैं कि इंतकाल भी है, ठीक है, यमराज भी है, अंत भी है, स्वर्गवास भी है, मरण भी है, देहांत भी है, लोकावास भी है, बहुत सारे हैं मृत्यु के, आप कोई भी लिख सकते हो। खंड ख की बात करें, भाषा की परिभाषा दीजिए, भाषा और लिपि में अंतर आपको बता देना है। कनक कनक ते सौ गुनी मादकता अधिका, ये वाला जो है आपको देना है और इसमें आपको बताना है दोहे में कौन सा अलंकार है और क्यों है। निम्नांकित शब्दों के हिंदी में अर्थ लिखना है, एक्ट और ब्राइब, ये हो जाएगा आपका अधिनियम। अधिनियम बोलते हैं एक्ट को, अधिनियम, ठीक है, अधिनियम हो गया। और जो आपका बचा क्या है, ब्राइब, इसको बोलते हैं हम घूस, घूस लेने वाले जो है ना, घूस। और ये क्या है, अधिनियम, ठीक है, एक्ट मतलब अधिनियम होता है, ध्यान रखना ये अधिनियम है। अगले पार्ट की बात करते हैं। चमेली का पुष्प श्वेत वर्षा का सुगंधित पुष्प है, उपयुक्त वाक्य में किस शब्द शब्द का प्रयोग किया गया है ये आपको बता देना है। स्वयं को शासन सचिव शिक्षा विभाग रवि कुमार मानते हुए राज्य के समस्त संस्था प्रधानों को गुणवत्तापूर्ण शिक्षा की सुनिश्चितता हेतु एक अर्धशासकीय पत्र आपको प्रारूप में लिखना है और संस्था प्रधान की ओर से पुलिस अधीक्षक को यातायात को एक उचित प्रारूप में पत्र लिखते हुए, जिसमें आपको लिखिए, जिसमें विद्यालय के परिसर में विद्यार्थी के लिए प्रशिक्षु अनुज्ञप्ति पत्र शिविर यानी लर्निंग लाइसेंस कैंप लगवाने का अनुरोध किया गया हो। अगला जो है समाचार लेखन के छह ककारों का संबंध बताइए। देखो कल पेपर बताया था मैंने, उसमें आया था मुद्रित माध्यम की सबसे बड़ी विशेषता क्या होती है कि मुद्रित माध्यम, मैंने कल बताया था आपको मुद्रित माध्यम की सबसे बड़ी विशेषता ये है कि जो है इनको मुद्रित माध्यम के द्वारा एक स्थान से दूसरे स्थान पर सहजता से और जो है विश्वास के साथ भेजा जा सकता है और जो है ये जन सामान्य तक आसानी से पहुंच सकते हैं। इसके अलावा जो है नेक्स्ट पार्ट निम्नलिखित विषयों में एक पर फीचर लिखना है, कटते जंगल घट, घटते मंगल और भारत में किसानों की दुर्व्यवस्था। निम्नांकित विषयों में से किसी एक पर तीन सौ शब्दों में निबंध लिखना है। बालिका शिक्षा आ गया, ठीक है, वर्तमान समय में नैतिक शिक्षा का महत्व, पर्यावरण संरक्षण, युवा और शिक्षित नारी सुख समृद्धकारी, ठीक है। तो मैंने मॉडल पेपर कराया था। मॉडल पेपर देखो मैंने हर बार बताया है 2022 और 2023 के सभी विषय के मॉडल पेपर पढ़ लेना, इसमें से बहुत सारी चीज़ें आपको देखने को मिल रही हैं एग्जाम में। तो पद्यांश की व्याख्या कर देनी है, यह है या तो इसकी कर दीजिए या फिर आपका पद्यांश दूसरा दिया गया इसकी कर दीजिए।
इसके बाद में नेक्स्ट है निम्नलिखित गद्यांश की प्रसंग। अब ये गद्यांश है यानी कि कविता नहीं है, कहानी है। कहानियों में से जो पार्ट लिया गया है इसमें से आप किसी एक का जो है सप्रसंग व्याख्या कर देंगे। कैमरे में बंद अपाहिज कविता में कवि ने किस तरह के बाजीकरण को प्रस्तुत किया है और कैसे स्पष्ट कर देना है। बादल राग कविता में निराला ने किस वर्ग के प्रति व्यंजनापूर्वक अभिव्यक्ति का चित्रण किया है, स्पष्ट कर देना है। आधुनिक युग में जाति प्रथा किस प्रकार की अभिव्यक्ति क्रमिक विकास को अवरुद्ध करती है, ये स्पष्ट कर देना है। और शिरीष की तुलना गांधी जी से करते हुए स्पष्ट कीजिए कि शिरीष को अवधूत क्यों कहा गया। कल ही ये क्वेश्चन मैंने बताया था कि ये पढ़ लेना जरूर आएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। और लाहौर अभी तक उनका वतन है और दिल्ली मेरा ये वतन ढाका जैसे वो, ये वाला भी मैंने क्वेश्चन कल बता दिया था आपको। सबसे तेज बौछारे गई भादो गया के बाद प्रकृति में जो परिवर्तन कवि ने दिखाया है उसका वर्णन करना है। कवि हरिवंश राय बच्चन अथवा साहित्यकार आलोक धनवा का साहित्यिक परिचय आपको दे देना है। और घ पाठ जो है इसमें क्या पूछा गया, आधुनिकता की ओर बढ़ता हमारा समाज एक और नई उपलब्धियों को समेटे हुए है तो दूसरी ओर मनुष्य बनाए रखने वाले मूल्य कहीं घिते चले गए हैं, यानी घिसे चले गए हैं। सिल्वर वेडिंग कहानी के आधार पर आपको स्पष्ट करना है। जूझ कहानी जो है आपकी, उसमें आत्मकथा के आधार पर लेखक के चरित्र चित्रण की विशेषताएं जो कर देनी है। और अंतिम प्रश्न की तरफ हम जो बढ़ चुके हैं, दुनिया के दो सबसे पुराने नियोजित शहर कौन से माने जाते हैं? मोहनजोदड़ो और हड़प्पा, कल ही मैंने बताया था। एन फ्रैंक ने अपनी चिट्ठियों में किस किसे संबोधित किया? आंसर क्या हो जाएगा इसका? तो उसने जो अपनी प्यारी गुड़िया किट्टी है ना, उसको संबोधित किया है एन फ्रैंक ने अपनी चिट्ठियों से, है ना। और इसके बाद जो है नेक्स्ट क्वेश्चन जो है, जूझ पाठ में लेखक के पिता ने लेखक की पढ़ाई क्यों छुड़वा दी? आपको अच्छी तरह से पता है, कल ही मैंने बताया था कि वो उससे जो है भैंस पशु चरवाना चाहते थे और खेतों के काम करवाना चाहते थे, इसलिए वो जो है पढ़ाई पढ़ाई उसने छुड़वा दी थी। इसके बाद अगला जो क्वेश्चन है, यशोधर बाबू अपनी पत्नी की कौन सी बात जो है उनकी पसंद नहीं थी? पत्नी की कौन सी बात जो है पसंद नहीं थी? तो यहाँ पर जो है क्या आंसर हो जाएगा, यशोधर बाबू को अपनी पत्नी की कौन सी बात पसंद नहीं थी? तो आंसर हो जाएगा जो है वो छोटी छोटी बात में जो मतभेद होता था और इसीलिए जो है उन उनको जो है अपनी पत्नी की बातें पसंद नहीं थी, ठीक है ना। उनकी बातों क्या है, पत्नी से हमेशा हर बात पे किसी न किसी बात पे जो है मतभेद होता था। और साथ ही साथ वो जो है पुराने सिस्टम को ना मानते हुए नए आधुनिक ज़माने को जो है अपना रही थी, जबकि यशोधर बाबू ऐसा नहीं चाहते थे। तो ये चीज़ उनको पसंद नहीं थी। और बच्चों की जो है हाँ में हाँ मिला लेती थी, ये भी उनको पसंद नहीं था। बहुत सारी चीज़ें हैं। सिल्वर वेडिंग कहानी से हमें क्या शिक्षा मिलती है? बहुत सिंपल सी कहानी है सिल्वर वेडिंग, इससे क्या शिक्षा मिलती है आप अपने शब्दों में लिख सकते हैं कि जो है इसमें दो पीढ़ियों का अंतराल का जो है गैप दिखाई देता है, यानी अंतराल को स्पष्ट किया गया है, जिसमें मानवीय मूल्यों और आदर्शों को जो है यहाँ पर दिखाया गया है। और इससे हमने सीखा है कि इस कहानी में दोनों पीढ़ियों को जो है दोनों पीढ़ियों में समंजय सामंजस्य बैठाना आवश्यक है, तभी जाकर के जो है ये क्या कहते हैं सिल्वर वेडिंग कहानी का मूल संवेदना जो है दो पीढ़ियों के अंतराल को जो दिखाया गया, इसमें संवेदना इसको जो है सार्थक बनाना ही इसका काम है। प्लेलिस्ट आपके सामने आ रही है, आप उसमें देख लेना सॉल्यूशन, सारे सॉल्यूशंस अवेलेबल है। हर बार बोलता हूँ मॉडल पेपर पढ़ो, अपना प्लेलिस्ट देखो, हर चीज़ अवेलेबल है, लेकिन आप लोग सुनो तब तो। चलो आगे बढ़ते हैं।
नेक्स्ट वीडियो में हम फिर मिलेंगे।